नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel AKTM education पर। My dear friends, अगर आप BTEUP के अंतर्गत यूपी के किसी भी Polytechnic कॉलेज के स्टूडेंट हैं तो यहाँ पर आपको ये बात सही से पता ही होगी कि किस तरीके से इस समय आपकी जो सेमेस्टर एग्जामिनेशन है उसको करवाने को लेकर के बोर्ड में घमासान मचा हुआ है। प्रतिदिन एक नई न्यूज़ आती है और एक न्यूज़ में आपको बताया जाता है कि आपको प्रमोट किया जा रहा है, चाहे आपका फर्स्ट ईयर हो, चाहे सेकेंड ईयर हो, चाहे थर्ड ईयर हो। और उसके अलावा दूसरी न्यूज़ में आपसे बता दिया जाता है कि आपकी परीक्षा करवाई जा रही है। तो ऐसा आखिर कब तक चलेगा? और आज के ही पेपर में दो न्यूज़ आपकी प्रकाशित हुई हैं। एक में बताया गया है कि आपको प्रमोट किया जा रहा है, तो एक में बताया गया है कि आपकी परीक्षा सात सितंबर से होने वाली है। तो दोनों न्यूज़ के बारे में आज हम विस्तारपूर्वक चर्चा करने वाले हैं। वीडियो पूरा देखना, तभी आपका सभी डाउट क्लियर होगा। और आज के इस वीडियो में हम आखिर पता लगाएंगे कि आखिर आपकी एग्जामिनेशन होगी कि नहीं होगी या क्या होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैं दो न्यूज़ दिखाऊंगा, आपको पूरा वीडियो देखना है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। दोस्तों पहले न्यूज़ में बताया गया है कि Polytechnic सेमेस्टर परीक्षाएं निरस्त होंगी और ये आज ही लखनऊ में प्रकाशित हुई है हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में। ऊपर ये भी बताया गया है कि कोरोना संकट को देखते हुए परिषद ने सीएम को प्रस्ताव भेजा, यानी कि BTEUP बोर्ड ने एग्जाम कैंसिल कर दिए हैं और सीएम के पास ये प्रस्ताव भेज दिया गया है कि आप भी अपनी तरफ से एग्जाम को कैंसिल करवा दीजिए। इसी न्यूज़ में आप जब नीचे जाएंगे तो आपको एक और शॉर्ट नोट पढ़ने को मिलेगा जो कि मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों जब आप इस न्यूज़ को पढ़ते हुए नीचे की ओर जाएंगे तो वहाँ पर आपको एक न्यूज़ आपको दिखाई देगी जो जिसमें लिखा हुआ है कि प्रमोट किए जाएंगे छात्र। यहाँ पर बताया गया है कि जो आपके सचिव हैं उनके मुताबिक छात्रों को आंतरिक मूल्यांकन और पिछले सेमेस्टर के मूल्यांकन के आधार पर पास किया जा रहा है, यानी कि आपको जो आपके इंटरनल मार्क्स होते हैं सेशनल और प्रैक्टिकल उनके आधार पर पास किया जा रहा है। और यहाँ पर यह भी बताया गया है कि जो पहले वर्ष के छात्र हैं उनको फर्स्ट सेमेस्टर के आधार पर, और जो सेकेंड ईयर के छात्र हैं उनको उनका फर्स्ट ईयर के आधार पर, और जो फाइनल ईयर के छात्र हैं उनको उनका जो फिफ्थ सेमेस्टर था और जो भी उनके इंटरनल मार्क्स रहेंगे उनके आधार पर पास किया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे क्लियरली बताया गया है कि फाइनल ईयर वाले छात्रों को भी उनके पिछले सेमेस्टर के आधार पर प्रमोट किया जा रहा है। अब मैं आपको दूसरी न्यूज़ दिखाता हूँ जिसमें बताया गया है कि आपके एग्जामिनेशन होने वाले हैं। यह देखिए आपकी स्क्रीन पर दूसरी न्यूज़ आ चुकी है जिसमें बताया गया है कि दूसरे और चौथे सेमेस्टर के छात्र होंगे प्रमोट, सात से बारह सितंबर के बीच परीक्षा कराने की तैयारी। अब ये क्या मजाक है, इधर तो आप कह रहे हैं कि हम आपको प्रमोट कर रहे हैं और उधर आप कह रहे हैं कि सात सितंबर से आपकी एग्जामिनेशन होने वाली है। अगर हम मान लेते हैं कि सात सितंबर से आपकी एग्जामिनेशन होगी, फिर भी ये क्या मजाक है। दोस्तों यहाँ पर खासकर मैं अपने फाइनल ईयर के सभी दोस्तों से ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपका भी कोई कैरियर है, आपको भी आगे कुछ करना है। अब ऐसा तो नहीं चल सकता कि आपने पहले दस मई से लगाया था एग्जाम, उसके बाद फिर आपने बढ़ाते बढ़ाते जुलाई में कर दिया, कभी ग्यारह जुलाई से, कभी सत्ताईस जुलाई से, फिर कहते हैं कभी पंद्रह अगस्त से। अब आप सीधे सीधा कहना है कि सात सितंबर से एग्जामिनेशन करवाएंगे। सात सितंबर से आप एग्जामिनेशन तो करवा देंगे, लेकिन जो फाइनल ईयर के छात्र हैं जिनको कुछ लोगों को आगे एडमिशन लेना है या कुछ लोगों को जॉब करना है या कुछ लोग अपना खुद का बिजनेस भी करना चाहेंगे, तो वो आखिर आपका कब तक वेट करेंगे? क्या उनको आने वाले टाइम में उनके फ्यूचर में आपको उनका नुकसान नहीं हो रहा है? बोर्ड इस बात पे बिल्कुल भी जवाब नहीं दे रहा है, बस वो अपने नए नए नोटिफिकेशन जारी करते जा रहा है। अब अगर आप सात सितंबर से एग्जामिनेशन करवाएंगे तो जो नया सेशन शुरू होने वाला है वो आखिर कब से शुरू होगा? तो यहाँ पे आपको क्लियरली ये बात समझनी चाहिए कि फाइनल ईयर के खासकर छात्र हैं उनके साथ बोर्ड यहाँ पे मजाक बना करके रख दे रहा है।
और दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से खासकर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप प्लीज़ BTEUP बोर्ड के खिलाफ कोई Twitter पे ट्रेंड चलाइए, कोई हैशटैग चलाइए Twitter पे, क्योंकि आजकल Social Media का ज़माना है। आप अगर Twitter पे ज़्यादा लोग ट्वीट करेंगे मिल करके तो यहाँ पर आपकी बात सुनी भी जाएगी। तो अगर आप लोगों को ये कहना है, ये मानना है कि Twitter पे कोई ट्रेंड चलाया जाए ताकि एग्जामिनेशन आपके कैंसिल हो या करवाना है तो किसी भी कीमत पे करवा दीजिए, बट मेरे हिसाब से जैसी कंडीशन है जो स्टूडेंट है उनकी हेल्थ ज़्यादा मायने रखती है आपके एग्जामिनेशन से। तो प्लीज़ वीडियो के नीचे ज़रूर कमेंट करें। हम अगले वीडियो में एक ऐसा वीडियो बनाएंगे जिस पर हम Twitter पर जो ट्रेंड चलाएंगे, हैशटैग चलाएंगे, BTEUP बोर्ड को टैग करेंगे ताकि वो एग्जामिनेशन को हमारी कैंसिल करवाएं या कुछ भी दूसरा काम करें। बट ज़्यादातर हम ऐसी स्थिति नहीं झेल पाएंगे कि बार बार आप नया डेट निकालते रहिए। प्लीज़ दोस्तों वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। वीडियो को सभी लोगों के पास शेयर कीजिए, जो भी BTEUP बोर्ड का स्टूडेंट है, फाइनल ईयर का छात्र है, तो वीडियो को शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को इसी उम्मीद के साथ ख़त्म करते हैं कि जल्द ही कोई अच्छा डिसीजन बोर्ड लेगा, कोई पक्का डिसीजन लेगा जिससे हम लोगों को सुविधा हो सके। वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ऐसी वीडियो आपको लगातार मिलती रहेंगी। धन्यवाद।